नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं Nagpur के विविध हलचल पर।
शहर का सबसे सक्रिय और प्रमुख संघ सीताबर्डी मर्चेंट एसोसिएशन ने नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स द्वारा प्रतिष्ठित बेस्ट परफॉर्मिंग एसोसिएशन पुरस्कार प्राप्त किया। ये पुरस्कार हाल ही में आयोजित एनवीसीसी की सत्तरवीं वार्षिक आम सभा के बैठक में हुसैन नूरुल्लाह अजानी, सचिव सीताबर्डी मर्चेंट एसोसिएशन और वर्ष 2021-22 के लिए एनवीसीसी को ऑप्ट सदस्य ने स्वीकार किया। व्यापारियों के लाभ सुनिश्चित करने के लिए सीताबर्डी मर्चेंट एसोसिएशन नियमित रूप से शामिल रहा है। विशेष रूप से कोविड के समय में दुकानदारों के अधिकारों के लिए आंदोलन, एनएमसी और पुलिस और अन्य विभागों को अभ्यावेदन प्रस्तुत करने के लिए सीताबर्डी मर्चेंट एसोसिएशन द्वारा समय-समय पर काम किया गया। शहर भर के अन्य सभी व्यापारियों के पक्ष में इसका बहुत सकारात्मक प्रभाव पड़ा, क्योंकि सीताबर्डी शहर का महत्वपूर्ण स्थान है और शहर के केंद्र में स्थित मुख्य बाजार माना जाता है। किशन अग्रवाल, प्रदीप गुप्ता, किशन गंगवानी, अर्जुन भोजवानी, संदीप बावने, पराग ठक्कर, राजीव जैन और हुसैन नूरुल्लाह अजानी सीताबर्डी मर्चेंट एसोसिएशन प्रमुख रूप से नेतृत्व प्रदान कर रहे हैं और सक्रिय रूप से कार्य कर रहे हैं। डॉक्टर चंद्रकांत रगटाटे के नेतृत्व में व्यापारियों के हित के लिए निरंतर कार्य किया जा रहा है। जरीपटका क्षेत्र में गुरु नानक देव जी के पाँच सौ बावनवें प्रकाश पूरब पर कलगीधर सत्संग मंडल के एडवोकेट माधवदास ममतानी द्वारा आयोजित प्रभात सिमरन कंबर दरबार परिसर में पहुंचने पर सिंधी युवा संगठन व पंचायत द्वारा रास्तों पर सुंदर रंगोली, पुष्प बिछाकर, दीप जलाकर व जल सेवा एवं पुष्प वर्षा करते हुए श्रद्धापूर्वक गुरु सिमरन किया गया। प्रभात सिमरन स्वागत सिंधी युवा संगठन संयोजक अध्यक्ष अशोक आहूजा एवं प्रमुख रूप से उपस्थित पूर्व विधायक दीनानाथ पडोले, जरीपटका प्रभाग की नगर सेविका प्रमीला मथरानी, कंबर दरबार के अशोक किशनानी, प्रताप हिरानी, संगठन के प्रीतम दास मथरानी, संजय हरदवानी, सतीश मीरानी, अशोक शर्मा, डॉक्टर राजकुमार जेसवानी, कन्हैयालाल जामनानी, भरत तनवानी, अमर लिलवानी, अनिल इसरानी, अमित कुंगवानी, पवन कुकरेजा, रमेश आहूजा ने गुरुओं पर माल्यार्पण कर आशीर्वाद लिया। सुरपंचम वैभवी ग्रुप की ओर से चांदी जैसा रंग है तेरा इस संगीत कार्यक्रम का आयोजन सीताबर्डी स्थित विदर्भ हिंदी साहित्य सम्मेलन के अर्पण सभागृह में मंगलवार को किया गया था। कार्यक्रम में अष्टपैलू व्यक्तित्व के धनी गायकों ने अपनी अद्भुत अदाकारी से दर्शकों का दिल जीत लिया, साथ ही दर्शकों की पुरानी मीठी यादों को ताज़ा किया। कार्यक्रम की कल्पना किरण भोसले की थी और इसका आयोजन आनंद भगत ने किया। विदर्भ हिंदी साहित्य सम्मेलन के अर्पण हॉल में आयोजित कार्यक्रम में गायकों द्वारा लोकप्रिय गीतों की प्रस्तुति दी गई। इस अवसर पर अतिथि गायक गिरीश बड़े, किरण भोसले, प्रीति ठक्कर, आरती महात्मे, रश्मि दशपुत्रे, संघाय सेन, शालिनी सरोदे, शैलेश सखारे और विलास पांढरे ने भाग लिया था। कार्यक्रम की शुरुआत शैलेश साखरे ने समा है सुहाना सुहाना गाने से, उसके बाद नरेंद्र महात्मे ने आज मौसम बड़ा बेईमान, पंकज पवार ने तुमको पाया हो तो जैसे खोया हो, आनंद भगत ने मुझको देखोगे जहां तक गाया, इन गीतों की प्रस्तुति दी। गिरीश बड़े के साथ किरण भोसले ने ये रात और ये दूरी ये युगल गीत गाया। साथ ही शालिनी सरोदे ने गली में आज चांद निकला इस गीत की प्रस्तुति दी। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय में भगवान बिरसा मुंडा के जन्म दिवस पर प्रतिकुलपति प्रोफेसर हनुमान प्रसाद शुक्ल ने विश्वविद्यालय के बिरसा मुंडा छात्रावास में आयोजित समारोह में कहा कि बिरसा मुंडा ने अपने अल्प जीवन काल में एक बड़े समुदाय में स्वत्व की चेतना जागृत कर उन्हें शोषण के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया था। प्रोफेसर शुक्ल कार्यक्रम की अध्यक्षता करते हुए संबोधित कर रहे थे। उन्होंने भारत सरकार द्वारा बिरसा मुंडा के जन्म दिवस को जनजातीय गौरव दिवस मनाने की पहल का अभिनंदन किया। उन्होंने कहा कि बिरसा मुंडा ने अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन किया, समाज में व्याप्त अंधश्रद्धा को दूर करने के लिए भी संघर्ष किया। प्रोफेसर शुक्ल ने कहा कि जनजातीय सर्वेक्षण और अध्ययन को लेकर विश्वविद्यालय एक योजना तैयार कर रहा है। इस अवसर पर प्रतिकुलपति प्रोफेसर चंद्रकांत रागेट, छात्र कल्याण अधिष्ठाता प्रोफेसर अवधेश कुमार, कुलानुशासक प्रोफेसर मनोज कुमार, बिरसा मुंडा छात्रावास के अधीक्षक डॉक्टर धर्वेश कठेरिया मंचासीन थे। कार्यक्रम के प्रारंभ में छात्रावास परिसर में वृक्षारोपण किया गया। प्रतिकुलपति प्रोफेसर चंद्रकांत रागेट ने बिरसा मुंडा को उनके जन्म दिवस पर तथा आचार्य विनोबा भावे को उनकी पुण्यतिथि पर अभिवादन करते हुए उनके जीवन पर प्रकाश डाला। आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur, संस्कृति मंत्रालय, भारत सरकार एवं भाषा व संस्कृति विभाग, आंध्र प्रदेश शासन के संयुक्त तत्वावधान में आंध्र प्रदेश के स्वतंत्रता सेनानी एन जी रंगा एवं गिड्डू रामामूर्ति पंथुल को समर्पित आदिवासी नृत्य महोत्सव का आयोजन 15 एवं 16 नवंबर 2021 को दोपहर 4 बजे किया गया। इस दो दिवसीय महोत्सव में रंगारंग प्रस्तुतियों को ऑनलाइन माध्यम से दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur के यूट्यूब पेज पर 173 से अधिक दर्शकों ने आनंद लिया। 15 नवंबर 2021 को पी रमेश बाबू द्वारा कोम्मू कोया आंध्र प्रदेश, गोरवा लक्ष्मणना लंबाड़ी नृत्य आंध्र प्रदेश, पुरुषोत्तम पी गौड़ा द्वारा हलक्की सुग्गी कुनिथा कर्नाटक, विष्णु राठौर द्वारा बंजारा नृत्य महाराष्ट्र, मिठू सपेरा द्वारा कालबेलिया नृत्य राजस्थान, लाल सिंह मरकम द्वारा बैगा परधोनी मध्य प्रदेश की प्रस्तुति दी। 16 नवंबर 2021 को जी मोहन राव द्वारा ढिमसा नृत्य आंध्र प्रदेश, के सुदर्शन द्वारा गुसाड़ी नृत्य तेलंगाना, सोबराय वारंगा द्वारा ककसार नृत्य छत्तीसगढ़, गेड़ी नृत्य छत्तीसगढ़, लेखपाल ध्रुवे द्वारा गुदुमबाजा मध्य प्रदेश, मिठू सपेरा द्वारा चरी नृत्य राजस्थान की प्रस्तुति दी गई।
कैनव सिंह एजेंट वेलफेयर एसोसिएशन इतवारी अनाज बाजार की आम सभा एवं चुनाव ईस्टर्न स्पोर्ट्स क्लब वर्धमान नगर में संपन्न हुई। इस सभा में रामअवतार अग्रवाल अध्यक्ष, विनोद माखरिया उपाध्यक्ष, प्रदीप बियाणी सचिव, प्रवीण अग्रवाल सह सचिव, देवेंद्र हरडे कोषाध्यक्ष, केतन सेठिया सह कोषाध्यक्ष तथा पंद्रह कार्यकारिणी सदस्य सर्वसम्मति से चुने गए। चुनाव अधिकारी कमल भूतड़ा और शंकर खंडेलवाल थे। चुनाव अधिकारियों का सत्कार अध्यक्ष राम अवतार अग्रवाल ने किया। सचिव प्रदीप बियाणी ने सभी का आभार व्यक्त किया। शिवसेना भारतीय कामगार सेना माथाड़ी और जनरल कामगार संगठन के नरखेड तहसील संगठन पद पर शिवसेना प्रवक्ता किशोर कन्हेरे के हस्ते शिशुपाल गोंडाने को नियुक्त किया गया है। इस नियुक्ति पर नवनियुक्त संगठन शिशुपाल गोंडाने ने सभी का आभार व्यक्त किया। इस नियुक्ति पर सर्वश्री शिवसेना, भारतीय कामगार सेना, माथाड़ी और जनरल कामगार संगठन के जिलाध्यक्ष आशीष मनपिया, श्याम चौधरी, उपजिला प्रमुख राजेश रंगारी, ऋषि कारोंडे, ईश्वर बर्डे, गजानन चकोले, चंद्रप्रकाश कावड़े, यशवंत कवरे आदि उपस्थित थे। संत श्री मधुसूदन बापूजी के नेतृत्व में राधा कृष्ण भक्त परिवार की ओर से दामोदर दास प्रभु जी की लाइव भागवत कथा का प्रसारण यूट्यूब और फेसबुक पर जारी है। भागवत कथा में श्री कृष्ण जन्मोत्सव बड़े धूमधाम से मनाया गया। प्रवचनों में दामोदर प्रभु जी ने राजा अम्बरीश की कथा पर प्रवचन देते हुए एकादशी की महिमा सुनाई। एकादशी भगवान को अति प्रिय है। एकादशी व्रत करने से भगवान कृष्ण प्रसन्न होते हैं। एकादशी हमारे पापों को नष्ट करने वाली है, इसीलिए अवश्य एकादशी व्रत करें। इसके साथ राम जी का जन्म मनाया गया। राम जी की महिमा गाते हुए आगे श्री कृष्ण जन्म की बधाई बांटी। भक्तों ने लाइव कृष्ण जन्मोत्सव का बहुत आनंद लिया। आज भागवत कथा का पांचवा दिवस है। आज से भगवान श्री कृष्ण की बाल लीलाएं शुरू होगी और भगवान की गोवर्धन लीला पर भी प्रकाश डाला जाएगा। यह भागवत कथा 19 नवंबर तक चलेगी। राधा कृष्ण भक्त परिवार ने सभी भागवत प्रेमियों से प्रार्थना की है कि वे सहपरिवार यूट्यूब पेज दामोदर दास एवं फेसबुक पेज दामोदर दास पर भागवत कथा में कान्हा की लीलाओं को शाम को साढ़े चार बजे से सात बजे तक का लाभ ले और अपना जीवन सफल करें। कोराडी रोड झिंगाबाई टाकली परिसर स्थित सल्फियाबाद के युवा सामाजिक कार्यकर्ता मोइस खान द्वारा वर्षों से इस क्षेत्र के विकास हेतु प्रयास अब रंग लाने लगा है। नगर सेवकों से लेकर विधायक, सांसदों व मंत्रियों तक सैकड़ों बार प्रत्यक्ष रूप से भेंट करके ज्ञापन देने और मनपा Nagpur सुधार प्रन्यास के चक्कर काटने के बाद तो कई बार जनप्रतिनिधियों का दौरा कराने के बाद सफलता मिली है। कई बार कोराडी रोड के विभिन्न अविकसित लेआउट को विकसित किया गया और बस्तियों में मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराने की मांग पर प्रशासन ने ध्यान देकर रास्तों का निर्माण किया, पथदीप और जलापूर्ति की पाइपलाइन डाली तथा पाइपलाइन का निर्माण किया गया। क्षेत्र के नागरिकों का मानना है कि मोइस खान के अथक परिश्रम के कारण नई बस्तियों में सुविधाएं मिल पाई है। इस कार्यक्रम की जानकारी जब Al Aziz education social welfare society को मिली तो संस्था ने उनका सत्कार किया। सामाजिक एकता बनाए रखने के उद्देश्य से पुलिस स्टेशन में आयोजित बैठक के बाद पुलिस निरीक्षक कृष्णचंद्र शिंदे ने प्रमाण पत्र और ट्रॉफी देकर मोइस खान का सत्कार किया।
बेली शॉप मोतीबाग रेलवे कॉलोनी स्थित प्राचीन श्री शिव मंदिर परिसर में कार्तिक एकादशी के अवसर पर तुलसी विवाह का आयोजन किया गया। इस अवसर पर मंदिर परिसर में स्थित भव्य तुलसी वृंदावन में मुख्य यजमान नागोत्रा परिवार द्वारा पंडित राजेश द्विवेदी के मार्गदर्शन में विवाह की विधि संपन्न हुई। इस अवसर पर बड़ी संख्या में श्रद्धालुगण उपस्थित थे। विवाह के पश्चात भोजन प्रसाद वितरित किया गया। कार्यक्रम की सफलता doctor Praveen Dabli, P Satyarao, Prakash Rao, Gundu Rao, Ramakrishna Patnaik, P Kanyakumari, Pushpa Nagotra, Vilas Khade सहित सभी श्रद्धालुओं ने सहयोग किया। बैंक ऑफ महाराष्ट्र Nagpur अंचल कार्यालय द्वारा ग्राहकों के लिए महाग्राहक परिचर्चा कार्यक्रम का आयोजन Nagpur अंचल कार्यालय में किया गया था। ये कार्यक्रम का मुख्य विषय ग्राहकों से कनेक्ट होना था। बैंक ऑफ महाराष्ट्र द्वारा देश भर के लगभग 2000 शाखाओं द्वारा ये कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें बैंक ऑफ महाराष्ट्र Nagpur अंचल की कुल एक साथ शाखाओं द्वारा भी ये कार्यक्रम अपने अपने शाखा स्तर पर किया गया। इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि श्वेता खेड़कर, पुलिस अधीक्षक राजमार्ग व सुरक्षा व डॉक्टर नीलेश पालवे सहायक पुलिस आयुक्त उपस्थित थे। इस कार्यक्रम की रूपरेखा भव्या टीपी द्वारा रखी गई। अंचल प्रबंधक वैभव काले द्वारा कार्यक्रम का मुख्य विषय सभी ग्राहकों को बताया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि श्वेता खेड़कर ने बताया कि कैसे साइबर सुरक्षा ग्राहकों के दैनंदिन जीवन में जरूरी है और ग्राहकों को कैसे पैसों का व्यवहार करने से पहले सभी बातों का ध्यान रखना है। ये जानकारी दी गई कि कैसे लोगों द्वारा अपने व्यक्तिगत जानकारी जैसे आधार नंबर, पैन नंबर किसी अजनबी को बताने से धोखा हो सकता है। श्वेता खेड़कर व डॉक्टर नीलेश पालवे द्वारा आजकल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से कैसे धोखे हो रहे हैं, इसकी जानकारी दी गई। भंडारा रोड पारडी Nagpur परिसर में यादवकालीन श्री भवानी माता मंदिर में मां भवानी प्रकट उत्सव कार्यक्रम हर्षोल्लास से संपन्न हुआ। मंगलवार सुबह पाँच बजे मुख्य यजमान एवं समिति के कार्यकर्ताओं की उपस्थिति में माता जी का अभिषेक किया गया। तत्पश्चात माता जी का श्रृंगार किया गया। इस अवसर पर मंदिर प्रांगण को खूबसूरत फूलों से सजाया गया। कुछ वर्ष पूर्व इसी दिन माता जी ने अपने सिंदूरी चोला छोड़ भक्तों को कन्या स्वरूप में स्वयंभू दर्शन दिया था। अतः इस दिन को श्री भवानी माता सेवा समिति द्वारा माता जी के प्रकट उत्सव के रूप में मनाया जाता है। दोपहर 12 बजे महाआरती की गई, जिसमें श्री भवानी माता सेवा समिति के सैकड़ों कार्यकर्ता एवं भक्तगण उपस्थित थे। नवकन्या भोज के पश्चात सैकड़ों भक्तों ने छप्पन भोग प्रसाद का आनंद उठाया। इस अवसर पर जस गायकों द्वारा माता के भजनों की प्रस्तुति दी गई तथा देर रात तक भक्तों ने माता के दर्शन कर माता जी का आशीर्वाद प्राप्त किया। कार्तिक एकादशी के पावन अवसर पर दादी सुशीला देवी के मार्गदर्शन में दादी सुशीला संत सहजराम दरबार आहूजा नगर जरीपटका में प्रातः प्रभात फेरी निकाली गई। प्रभात फेरी आहूजा की परिक्रमा कर सीधे नारा दहन घाट पर पहुंची।
जहां महिलाओं ने सत्संग कीर्तन किया। स्वामी चांदू राम दरबार के प्रमुख भाई तुलसीदास जी ने वैराग्य गीत गाकर सबको भाव विभोर कर दिया। विशेष रूप से पधारे नाग विदर्भ सिंधी सेंट्रल पंचायत के अध्यक्ष सुरेश जग्यासी ने कहा कि महिलाओं द्वारा इस पवित्र धाम दहन घाट पर सत्संग कीर्तन करना अपने आप में एक मिसाल है। प्रभाग एक के नगर सेवक महेंद्र धनविजय व पूज्य पंचायत आहूजा नगर के अध्यक्ष राजकुमार ढोलवानी सहित अनेक गणमान्य लोग उपस्थित थे। दादी सुशीला देवी ने अपने प्रवचन में कहा कि ये वो जगह है जहां मानव शरीर अग्नि को समर्पित होता है तथा आत्मा को मोक्ष की प्राप्ति होती है। दादी ने अंत में अब तक दिवंगत प्राणियों के सद्गति हेतु अरदास की। राष्ट्रवादी कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष शरद पवार आज से विदर्भ दौरे पर आ रहे हैं। वे यहां आगामी चुनाव की पृष्ठभूमि में स्थानीय नेता व पदाधिकारियों से चर्चा कर रणनीति तय करेंगे। आज दोपहर तीन बजे वे शहर के व्यवसायियों के साथ रामदासपेठ के होटल सेंटर पॉइंट में चर्चा करेंगे। पश्चात साढ़े चार बजे वे पत्रकार परिषद को संबोधित करेंगे। साढ़े पांच बजे वर्धमान नगर में सात वचन लॉन में राष्ट्रवादी कांग्रेस कार्यकर्ताओं का सम्मेलन आयोजित किया गया है। पवार अपने विदर्भ दौरे के दौरान नागपुर, गढ़चिरौली, चंद्रपुर, यवतमाल और वर्धा जिले के कार्यकर्ताओं से भेंट तथा सभाएं लेंगे। उनके इस दौरे के मद्देनजर राष्ट्रवादी कांग्रेस के गणेशपेठ स्थित कार्यालय में प्रवेश व शहर पदाधिकारियों की बैठक ली गई। बैठक में जिले के निरीक्षक, पूर्व विधायक राजेंद्र जैन आदि राकांपा पदाधिकारीगण उपस्थित थे। भले ही महावितरण कंपनी राज्य सरकार की बिजली वितरण कंपनी हो, लेकिन फिर भी महावितरण को सरकार से कोई निधि नहीं मिलती। साथ ही बिजली निर्माण और बिजली वहन करने वाले महानिर्मिति व महापारेषण कंपनी के लिए महावितरण के ग्राहक के समान ही है। ये कंपनियां उनके देयक में महावितरण को कोई भी माफी या सहूलियत नहीं देती। सारा लेन देन पैसों में ही करना होता है। दूसरी ओर ग्राहकों द्वारा इस्तेमाल की गई बिजली के पैसे ही महावितरण की आय का एकमात्र स्रोत है। वे नियमित रूप से मिलते रहे तो ही महावितरण का अस्तित्व कायम रह सकता है। ये स्थिति होते हुए उसकी ओर अनदेखी कर महावितरण से बिजली बिल माफ करने की मांग करना और बिजली बिल नहीं भरना गैर वाजिब और गलत है। इस कारण मोबाइल व केबल नेटवर्क जैसी सेवाओं का बिल पेंडिंग न रखने वाले बिजली ग्राहकों ने महावितरण का बिजली बिल भी नियमित रूप से अदा कर महावितरण को सहयोग करना चाहिए। ये आह्वान महावितरण के सीएमडी विजय सिंघल ने किया है। राज्य में बिजली बिल की बकाया धनराशि तिहत्तर हजार करोड़ के पार चली गई है। बिजली बिल का बकाया भुगतान बढ़ने के काल में महावितरण का कर्ज लेकर निकलना पड़ रहा है। अमरावती में प्रदर्शन के दौरान हुए दंगों में अमरावती के व्यापारियों का माल व व्यापार में हुए नुकसान की भरपाई कार्यक्रम के आयोजकों से करवाई जाए। Confederation of all India traders के राष्ट्रीय अध्यक्ष बीसी भरतिया ने व्यापारियों की सुरक्षा और जान माल के बचाव को लेकर टीम कैट द्वारा बुलाई गई बैठक सभा को संबोधित करते हुए ये बात कही।
भरतिया ने सरकार से ये मांग की है कि सरकार को तुरंत ऐसी व्यवस्थाएं बनानी चाहिए जो अमरावती के व्यापारियों के नुकसान की समीक्षा तहकीकात करे तथा माल और व्यापार के हुए नुकसान का जल्द विश्लेषण कर उसकी भरपाई करे। उन्होंने कहा कि प्रदर्शनों के दौरान हिंसा, तोड़फोड़ और आगाजनी जैसी हरकतों के विरोध में कानून होने के बावजूद भी देश भर के शहरों में व्यापारियों को प्रदर्शनकारियों द्वारा की गई हिंसा का नुकसान उठाना पड़ता है। हमारे देश में prevention of damage to public property act है, जिसके अंतर्गत कोई भी व्यक्ति किसी भी सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाता है तो उसे पाँच वर्ष की जेल या फाइन या दोनों लागू हो सकते हैं। भरतिया ने कहा कि ये कानून तथा भारतीय दंड संहिता की संबंधित धाराओं के मद्देनजर निजी संपत्ति के नुकसान को भी इससे जोड़कर लागू करना चाहिए। जिले में 30 नवंबर तक कोविड 19 टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान के तहत पहला और दूसरा डोज 18 प्लस आयु वर्ग के व्यक्तियों को घर पर ही दी जाएगी। जिन्होंने अभी तक टीका नहीं लगाया है उन्हें टीका लगवाने के लिए प्रोत्साहित किया जा रहा है। नागरिकों को इस अभियान का लाभ उठाने की अपील जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर दीपक सेलोकर ने की है। इस बैठक में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जिलाधिकारी आर विमला, मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर ने सभी अधिकारियों के साथ मौजूदा स्थिति की समीक्षा की। जिले के लिए पर्याप्त कोविड वैक्सीन उपलब्ध है और 30 नवंबर तक पहले डोज को शत प्रतिशत पूरा करने का निर्देश दिया गया है। अभियान के दौरान ग्राम स्तर के शिक्षक, आशा स्वयंसेवक, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, ग्राम सेवक, तलाठी, स्वास्थ्य सेवक, स्वास्थ्य सेविका घर घर जाकर नागरिकों को डोज पूरा करने के बारे में परामर्श प्रदान करेंगे। टीकाकरण के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए शिक्षा, ग्रामीण विकास, महिला एवं बाल कल्याण विभाग, जिला ग्रामीण विकास एजेंसी, राजस्व विभाग को मिलकर काम करने का निर्देश दिया गया है। अभियान के दौरान जिन गांवों में कम टीकाकरण हुआ है उनकी सूची बनाकर उन गांवों में टीकाकरण शिविर लगाने के निर्देश दिए गए हैं। Nagpur महानगर पालिका के अतिक्रमण विरोधी दस्ते ने मंगलवार को त्रिशरण चौक, शताब्दी चौक, मनीष नगर, बेसा रोड से बेलतरोडी तक की जगह तक बासठ अतिक्रमणों को हटाकर एक ट्रक सामग्री जब्त की। मनपा की टीमों ने फुटपाथ के दोनों ओर अतिक्रमण को हटा दिया। एक अन्य अतिक्रमण विरोधी अभियान में Nagpur महानगर पालिका की टीमों ने लक्ष्मीनगर जोन एक में भरत लालवानी, ललित लालवानी, दीपक लालवानी और प्रदीप लालवानी को उनके द्वारा किए गए अवैध निर्माण के बारे में नोटिस जारी किया था, लेकिन उनकी ओर से किसी भी प्रतिक्रिया के अभाव में Nagpur महानगर पालिका के अतिक्रमण विरोधी दस्ते ने उनके घर के पीछे की दीवार और टीन को हटा दिया। दस्ते के सदस्यों ने उस परिवार से दस हजार रुपए जुर्माना वसूला और बचे अतिक्रमण को हटाने के लिए आठ दिन का समय दिया है। दस्ते ने छत्रपति चौक से रेडिसन ब्लू होटल और छत्रपति चौक तक वापसी के रास्ते पर बत्तीस अतिक्रमण हटाकर अतिक्रमणकारियों के खिलाफ कार्रवाई की। मंगलवारी जोन में दस्ते ने साप्ताहिक सब्जी मंडी को हटाकर क्षेत्र को खाली कराया। कार्रवाई के दौरान बाजार हटाने की कार्रवाई के विरोध में लगभग दो सौ लोगों ने दस्ते पर पथराव किया और काफी देर तक तनावपूर्ण स्थिति बनी रही।
Youth for unity and voluntary action युवा ने कोरोना संकट में फ्रंटलाइन वर्कर्स और अन्य कर्मचारियों की सुरक्षा के लिए Nagpur महानगर पालिका को 1600 पीपीई किट और 100 पर्सनल हाइजीन किट प्रदान की। युवा पदाधिकारियों ने मंगलवार को मनपा मुख्यालय के छत्रपति शिवाजी महाराज नए प्रशासनिक भवन में निगम के चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर को पीपीई किट और व्यक्तिगत स्वच्छता किट सौंपे। इस अवसर पर चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर नरेंद्र बहिरवार, अतिरिक्त सहायक चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर विजय जोशी, स्वास्थ्य विभाग के राहुल नीनावे, युवा वरिष्ठ परियोजना सहयोगी नितिन मेश्राम, वरिष्ठ सलाहकार नीलेश खड़से, नगर विकास मंच के अनिल वासनिक, शैलेंद्र वासनिक आदि उपस्थित थे। इस अवसर पर मनपा के कुछ आशा सेविकाओं को प्रतीकात्मक रूप से पीपीई किट और व्यक्तिगत स्वच्छता किट प्रदान की गई। युवा के सदस्यों पदाधिकारियों ने इससे पहले मनपा प्रशासन को कोरोना संकट से सुरक्षित तरीके से निपटने के लिए सुरक्षा उपकरण प्रदान किए थे। नितिन मेश्राम ने कहा कि पीपीई किट और व्यक्तिगत स्वच्छता किट के साथ निगम के Covid care centre health post में एक हैंड वॉशिंग सेंटर भी युवा के सदस्यों द्वारा प्रदान किया गया है और उन्हें जल्द ही मनपा प्रशासन को सौंप दिया जाएगा। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल, इमामबाड़ा इंदिरा गांधी अस्पताल, गांधीनगर मनपा श्री अस्पताल, पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
तो Nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।